सुबह आठ बजे के बाद नहाने वाली औरतें इस वीडियो को ज़रूर देखें। अगर आपके घर में कोई औरत है या आप खुद औरत हैं और सुबह आठ बजे के बाद नहाती हैं तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए जानें कि सुबह आठ बजे के बाद नहाने वाली औरतों का क्या हाल होता है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आपको पता ही है, chanakya जी बहुत बड़े नीतिकार थे। नीतिकार के साथ साथ वे बहुत बड़े ज्ञानी भी थे। उन्होंने बताया कि सुबह आठ बजे के बाद जो औरतें नहाती हैं, वे औरतें कुलक्षणी मानी जाती हैं और अपने घर को बर्बाद करने में उनका सबसे बड़ा योगदान होता है। अगर आप चाहती हैं कि आप अपने घर के बर्बादी का कारण ना बने तो आपको सुबह आठ बजे से पहले ही नहा लेना चाहिए। जो औरत सुबह चार बजे अपने बिस्तर को छोड़कर उठ जाती है, ऐसी औरतें घर के लिए लक्ष्मी मानी जाती हैं। और जो औरतें सूर्योदय के बाद तक बिस्तर पर सोई रहती हैं, ऐसी औरतें घर को बर्बाद करती हैं और घर में गरीबी लाती हैं। जो औरतें अपने घर में बिना नहाए भोजन पकाती हैं, ऐसी औरतें अपने घर को बर्बाद कर देती हैं। यहाँ तक कि घर में कंगाली आ जाती है उन्हीं के कारण। औरतों को सुबह चार बजे सोकर उठ जाना चाहिए, बिना नहाए भोजन नहीं पकाना चाहिए और आठ बजे से पहले स्नान कर लेना चाहिए। जो औरत बिना स्नान किए भोजन पका देती है, वह भोजन बहुत ही ज़्यादा कई सारी बुरी आत्माओं से घिरा हुआ होता है और खाने वाले के ऊपर सवार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि सभी को लाभ मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें। बाय बाय दोस्तों।